हेलो एवरीवन आप लोग कैसे हो आप लोग को पता चली गए होगा कि 31 मही तक लॉकड़ाउन फिर बढ़ गया है और इस समय सबको सबसे ज़्यादा जरूरत पालर्स और सलून्स की है जो की समय बंद पड़े हुए है और अगर कहीं खुले भी हैं तो वो बिल्कुल भी सेफ नहीं है तो हमारे जो हाथ पैरों में समय धेर सारे बाल उग गए हैं तो उनको हम कैसे हटाएं तो इसका सबसे एक अच्छा तरीका है लेडी सेवर से बालों को हटाना मैंने आज ही यह देखे शेव किया है शेवर से बहुत अच्छा यह यूज है मैं तो कई सालों से यूज कर रही हूं लेकिर मैंने सोचा कि आपके साथ भी यह वीडियो शेयर करूं जिससे कई लोगों को प्रॉब्लम जा रही है कि इन बालों को हम कैसे मतलब रिमूव करे कैसे हटाएं जिनकी हमेशा आदत रहती है वैक्सिंग कराकर के बाल हटाएं रहने की तो उनको बहुत ही एक उल्जन सी फील होती है तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा तरीका मैं लेकर आई हूं कि लेडी सेवर से आप शेव कर सकते हैं यह बिलकुल सेव है और इस क्यों यूज किया है तो सबसे पहले आप यह वीडियो देख लीजे कि मैंने आज कैसे लेडी शेवर से शेव किया है हमें जहां से बाल रिमूव करने हैं वहां साबून का अच्छा जाग बना लेंगे फिर उसे एक मिनट के लिए छोड़ देंगे और फिर शेवर से बाल निकाल लेंगे और जो भी बाल हमारे हाथों में और शेवर में आए हैं उनको हम अच्छे से पानी से धोलेंगे तो आपने यह वीडियो देखा तो यह बिल्कुल ही आसान है सेफ है इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है मैं तो दो सालों से यूज कर रही हूं उसके बाद ही मैं आप तक यह वीडियो दे रही हूं क्योंकि मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई इतने सालों से यूज करने में बल्कि वैक्सिंग कराने में मुझे प्रॉब्लम भी थी तभी से मैंने यह यूज करना स्टार्ट किया मैं एक पालर में दो साल पहले वैक्सिंग क कराया था दोनों हातों में पूरे बेड़ था और दाने हो गए अब पूरा हाथ यह मेरे रेड़ने दो तीन दिनों कंटिन्व बनी रहीं का आप थो मैं कभी जिन्दगी में नहीं करा हूंगी वेक्षिनस इतना ज़्यादा में डर गई थी और बहुत ज़्यादा पेन हुआ था हूँ फिर मैंने यूज करना स्टार्ट किया लेडी सेवर तो लेडी सेवर जब मैं यूज करने लगी तो आप सच मानिए इतना इजी हो गया और कोई पेन नहीं होता सबसे बड़ी बात है कोई पेन नहीं होता ही रेडनेस नहीं कुछ और पालर वाले बताते हैं कि आपको नहीं करना चाहिए इससे आपके ग्रोध बहुत ज्यादा होने लगेगी आपकी इस्किन खराब हो जाएगी काली पड़ जाएगी कि मैं दो साल से यूज कर रही हूं मेरी इसके में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही ना काली हुई है ना ग्रोध बढ़ी है कि बहुत ज्यादा बाल आने लगे हैं विल सेफ है आप घर पर इजी कर सकते हैं बस आपको यह ध्यान रखना है कि आपका सेवर लेडी सेवर होना चाहिए ना कि जेंट सेवर क्योंकि जेंट सेवर से आप करेंगे तो हो सकता है कि आपके हाथ में परलर में वैकसिंग कराने के अपाइक्षा और इस समय तो बिल्कुल जरूरी हो गया है कि आप घर पर ही करें आप बिलकुल भी रिसक मत लें पालर जाने का इसलिए आप घर पर इससे कर सकते हैं आसानी से कि इसको आप कई दिनों तक कैसे चला सकते हैं तो इसको जब भी आप यूज कर लें उसके बाद इसको अच्छे से धो करके धूप में सुखा लें और इसका जो एक कवर आता है इस कवर में रख करके इस तरह आप इसको कवर में रख लें और उसके बाद कोई भी सुखी प्लेस में जैसी यह ड्रेसिंग टेविल है ड्रेसिंग टेविल भी किसी ड्रायर में आप इसको रख करके कई दिनों तक चला सकते हैं इसको आप बात्रूम में बिल्कुल न रखें क्योंकि बात्रूम मे तो इसमें हो सकता है, जंग रगार भी लग सकती है, इसलिए इसको आप दूप में सुखा लें, और फिर इसको कोई भी सूखी प्लेस में रखेँ, इसको हाथों में, पैरों में, अंडरराम्स में यूज़ करिये, बिल्कुल यह सेफ है कहीं भी आपको कोई प्रॉब्रम नहीं होगी यह मैंने यूज किया है तब ही मैं आपको बता रही हूँ तो चलिए आपको यह अगर वीडियो ज़रा भी इन्फामेटी लगा हो तो प्लीज लाइक करिएगा और अगर आप अमारे चैनल में नहीं है तो सब्सक्राइब किये वगर मत चाहिए तो चलिए फिर मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में ओके बाई बाई